गुड इवनिंग फ्रेंट्स वेलकम ट्यू एजूकेशन चैनल दोस्तों आज जो हम नोटिफिकेशन डिसकस करने वाले हैं इसमें एसिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी निकली हुई है कोई भी ग्रेजुएट होल्डर अपलाई कर सकता है चाहे वो टेकनिकल हो नोन टेकनिकल हो कोई भी कंडिडेट अपलाई कर सकता है इसमें एनी ग्रेजुएट लॉग कंडिडेट चीए जिन्हों ने किया है फाइनांस यसनों ने क्या हुआ है ग्रेजुएट या पोसईट तो वह अपलाई कर सकते है इसमें 25,000 रुपया इन हैं आपकी सैली स्ट्चर इसमें मैं वेकंसी निकली हुई है राइड ग्लोबल रडी इंसोरेंस सॉलिशन जी आइसी आड़ी राइड वेकंसी निकली हुई है था हम देखेंगे कैसे अप्लाइ करना है राइड दोस्तों और विडियो के लास्ट में एज यूजवल तीन नोटिफिकेशन मिलेगा जो सेंटरल प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि गौर्मेंट जॉब से आपको मिलते रहे और इसमें कोई भी आप्लिकेशन फी नहीं है जनरल इंसोरेंस कॉर्प्रेशन ऑफ इंडिया में वेकंसी निकली हुई है 44 ऑफिशर्स की वेकंसी है इसमें लास्ट डेट है 29 मार् इसमें पहले आपका अब देखिए फाइनांस चार्टर एकांटेंट डिपार्टमेंट है इसमें इसमें राइट ग्रेट होल्डर विच्टी परसेंट मार्क्स फोर जेंडर और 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 सेस्टी परसेंट मार्क्स रखा गया है और कंडिडेट्स फूर्ड फास्ट फाइनाल एक्जामीनेशन ऑफ इंस्टीट्ट्ट्ट चार्टर एकांटेंट ऑफ इंडिया सी जिन्होंने क्वालिफाइई किया हो और शूट परवाइड सेंट प्रवाइड दर मेंबर सिप नंबर और सेंव वैलिड इंस्टीट आप चार्टर एकॉंटेंट क्वालिफाई किया हुआ है रिजिस्टर्ड है वह अप्लाइब कर सकते हैं फाइनांस चार्टर एकॉंटेंट एसिस्टेंट मैनेजर 65,000 रुपी सैलरी है इसका सेलेक्शन प्रोसेस के आप मैं आपको बताऊंगा जैनरल में जो है आपका कोई भी ग इंसोर्ट में जो है टोटल 10 वेकेंशिया एनी ग्रेजिएट फोल्डर कैन अपला राइट इसमें दिया है कंडिट शूट पॉसेसस पोस्ट ग्रेजविट डिगरी और डिप्लोमाइन जैनरल इनसेरेंट रिस्क मेनेजमेंगींट एन लाइफ इनसेरेंट एफिए मैंआ कर सकता है लास्ट डेट है 29 से मार्च तो आप अप्लाइ कीजिए यहां पर जो है पार्केशन किया गया चोवाइस वेकंसी का जनरल के लिए ठाड है अब देखिए यहां पर जो है मुंबई में जॉब का औफर मिलेगा और यहां पर जो है जैसा कि मैंने आपको बताया था इसका एक्जामिशन पैटर्न डिसक्स करूंगा मैं आपके साथ अभी आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों यहां पर देखिए रिट कम आते हैं यह दिखे एक्जामनेशन सेंटर है एवरी स्टेट में पेपर होने वाला है उसका सीटी यहां पर दिया गया है रहे दोस्तों आप देखिए इसमें पैटर्न जो की स्पेसिफिक जो टेक्निकल होगा लाइक लाउस से हो गया या फिर रिस्क से रिस्क मैनेजमे से हो गया उनके लिए अलग पेपर होगा स्पेसिलिस्ट के लिए देखिए इसमें टेक्निकल चालिस नमर का पुछा जाएगा उसके बाद पार्ट में होगा वह होगा जो है इस बीश मास का इंगली स्पेसल इंभेसाइज और ग्रामर और वोकबलरी पचीश कोश्चन पचीश मार्श जेनल अवरेडिनेस बीस कोश्चन बीस मार्श टेस्ट आप नुमेरिकल अबिलेटी एंद कंप्यूटर लिटरली लिटरसी 15 कोश्चन पंदरर मार्श उसके बा बात जो जनरल स्टीम के लिए है राइट उनके लिए जो है आप देखिए यहां 40 नमर का और रिजिनिंग अबलेटी एंड क्रिटिकल थिंकिंग 40 नमर का पूछा जाएगा राइट प्रिजेंस आप माइंड मोस्ली प्रिजेंस आपका दिमाग कितना काम करता है उससे आपको क्या करना है यह सारी जो जब आप इंटर्व्यू के लिए जाओगे दैन फिर आपको क्या के करना है सब पहले कॉल लेकर जाओगे जो यह काड है उसके बाद फिर जो आप फॉर्म फिल ऑनलाइन करोगे तो उसका आप जो है प्रिंट आउट निकाल के रखिए वह जरना पड़ेगा अधार काड हो गया आ Veter compressage हो गया उसके बाद जितने भी आपका पोस्ट जो डिगरी है या पर आप रेक्पर के जाना पड़ेगा का class your subscription एक तो यह सुछ कुछ आपको लेके जाना पड़ेगा राइट दोस्तों यह सारी चीज़ें हैं जो आपको carry करना है at the time of आपका जो है interview या group discussion right so all the best for your selection process 50 नमर का आपका interview और group discussion का marks होगा और डेर्सोर नमर का return examination so आप apply कीजिए अगर कोई doubt है तो आप comment कीजिए मैं आपको response करूंगा दोस्तों और एजुकेशन चैनल को subscribe करना ना भूलें अभी जो स्क्रीन पे तीन notification दिख रहा है इसको जरूर देखां और इसमें भी apply करें राइट so all the best thank you for watching this video please share this video with your friends and subscribe this channel thank you